हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, जिस प्रकार से समाज में हो चुका, जिस प्रकार से 498 के केस हो रहे हैं, जिस प्रकार से शादियां करने से लोग डर रहे हैं, उससे कई सारी नई चीज़ें हर रोज़ दिमाग में आती रहती हैं। अभी देखिए स्थिति ऐसी हो चुकी है कि 498 के बारे में जो इसमें पढ़ा नहीं है उसे कुछ मालूम नहीं होता, और जब ये चीज़ें होती हैं तो वो ऑटोमेटिकली बहुत परेशान हो जाता है, मेंटली बहुत परेशान हो जाता है, और सबसे बड़ी बात है पैसे से बहुत हैरेस्ड हो जाता है। क्योंकि अधिकतर कंप्लेंट्स हमारे पास डेली आती हैं, सर मैंने इतना पैसा यहाँ खर्च कर दिया, इतना वहाँ खर्च कर दिया, इतना वहाँ खर्च कर दिया, वो बंदा फ़ोन नहीं उठा रहा है, वो बात नहीं कर रहा है, वो सही बता नहीं रहा है, कुछ समझ में आ नहीं रहा है कि सही क्या है गलत क्या है, तो कैसे अंदाज़ा लगाया जा सकता है। तो इस बात से तो ऐसा लगता है कि जैसे आजकल बैचलर डिग्री होती है ना, तो यहाँ 498 की भी डिग्री एक होनी चाहिए कि जिसमें पूरे 3 साल तक बंदे को ये ट्रेनिंग दी जाए कि उसके साथ बुरा से बुरा क्या हो सकता है और उसको कैसे बचना है। ये बात बड़ी हास्यप्रद सी है, लेकिन जो स्थिति है ऐसा लगता है कि इंजीनियरिंग से ज़्यादा ये सब चलाने की ज़रूरत है। कितनी तरह से आपका फॉल्स इम्प्लीकेशन हो सकता है, ये सारी चीज़ें आपको बताई और सिखाई जानी चाहिए। साथ ही ये बताया जाना चाहिए उस क्लासेस के अंदर कि कितना करप्शन है और जहाँ जहाँ करप्शन है वहाँ आपको कितना कितना पैसा दे करके बाहर आना है। ये सब तो चल रहा है। तो जिस देश में इतनी अंधेर नगरी चलेगी वहाँ का फ्यूचर क्या हो सकता है। खैर, मेरी बात को आप सीरियसली मत लेना। ये जो मैंने कहा एक व्यंग्य के तौर पर कहा कि ऐसी क्लासेस चलनी चाहिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो चीज़ें और ज़्यादा ख़राब होंगी। क्योंकि अगर ऐसा होने लगा तो इससे करप्शन और बढ़ेगा। फिर 498 के नाम पे 498 के कोर्स में जब आप एडमिशन लेंगे कॉलेज में, तो वहाँ पे भी आपको 5 लाख रुपए एडमिशन फीस देनी पड़ेगी, जो किसी भी तरह से सही नहीं कहा जा सकता। तो ये जस्ट एक मजाक के तौर पर मैंने आपको अपना विचार शेयर किया कि स्थिति इतनी बुरी हो चुकी है, मेरा कहने का जस्ट इतना मतलब था। तो इस वक्त ज़रूरत है ब्रेक करने की। आप कैसे ब्रेक कर सकते हो? आप क्या police से लड़ सकते हैं या फिर आप क्या किसी अधिकारियों से लड़ सकते हैं? आप किसी से लड़ नहीं सकते। आपके साथ सही हो रहा है या आपके साथ गलत हो रहा है, आपको उस चीज़ को झेलना पड़ता है, आपको उस चीज़ को चलाना पड़ता है। आप अपनी तरफ से केवल एक काम कर सकते हो, डायरेक्टली आपके फेवर में लॉ नहीं है, इनडायरेक्टली आप इन चीज़ों को डील कर सकते हो। इनडायरेक्टली आप सामने वाले को इस चीज़ के लिए मजबूर कर सकते हो कि आपके ऊपर जो केस होगा वो केस ना चले। अभी कुछ 2-3 दिन से मैं कमेंट पढ़ रहा था जिसमें एक व्यक्ति बार बार ये लिख रहा है कि साहब ऐसा है, आप प्रॉब्लम तो बता देते हैं लेकिन ये नहीं बताते करना क्या है। एक बहुत सीधी सी बात है, आपका केस अलग, आपका केस अलग, आपका केस अलग, सबका केस अलग अलग है। तो हर एक केस के आधार पे ये डिसीजन होगा कि आपको एज ए काउंटर क्या करना है। सबके लिए कुछ भी कॉमन नहीं हो सकता और ये बात आपको कई बार बताई जा चुकी है, उसके बाद भी आप समझते नहीं हैं या समझना नहीं चाहते। आपको लगता है कि कोई आपको आकर के एक कॉमन चीज़ बता देगा और उसी कॉमन चीज़ पे हजारों लोग काम कर लेंगे। ऐसा कभी भी नहीं होता है, क्योंकि उसका कारण है, एक तो काउंटर के लिए आपके पास कोई स्पेसिफिक कानून नहीं होता, सेकेंडली काउंटर करना बड़ा मुश्किल होता है, थर्ड अगर आपकी तरफ से कोई गलत Counter Case हो गया तो उसमें आप खुद उलझ कर रह जाते हैं।
मेरे लिए बड़ा आसान है, मैं यहाँ पे आपको चार धाराएं बता दूं, लेकिन मान लेते हैं आपके केस के अकॉर्डिंग उन चार धाराओं में केस करना आपके लिए बेहतर नहीं होता और आप मेरी बात सुन के वहाँ पे उन चार धाराओं में केस कर देते हैं, तो उसका नुकसान भी आपको हो सकता है, क्योंकि आपकी केस स्टडी थोड़ी मैंने करी है, आपका केस क्या है, आपकी FIR क्या है, आपकी chargesheet क्या है, आपके क्या वीकनेस है, आपके केस की क्या स्ट्रेंथ है। तो वो सारी चीज़ें देखने के बाद ही आपको ये अंदाज़ा, आइडिया दिया जा सकता है कि भाई किस तरह के केसेज इसमें बनेंगे, और फिर उस पर थोड़ा काम करने के बाद ये बताया जा सकता है कि किस तरह के सेक्शन इस पे लगेंगे। तो ये सब कुछ आपकी सोच पर डिपेंड करता है कि आप कैसा रिएक्शन देते हैं। कल किसी ने मुझसे पूछा कि साहब ऐसा है जो काउंटर केसेज होंगे, आप हम बताइए इसमें कौन-कौन से सेक्शन लगेंगे, विदाउट एनी स्टडी, जस्ट कागज भेजा, बोला बताइए कौन-कौन से सेक्शन लगेंगे। नहीं है पॉसिबल, क्योंकि आपको क्या लगता है कि काउंटर केसेज इतने आसान है जैसे कि डाइवोर्स केस फाइल किया, इस तरह से आपने फटाफट केस फाइल कर दिया। आप काउंटर कर रहे हैं, यानी कि इसका मतलब है आपको लड़की और लड़के के परिवार वालों पे केस करना है उनकी खामियों के लिए, तो कितना मुश्किल होगा। आप police में जाते हैं, आपकी कोई FIR दर्ज नहीं होती, आप कोर्ट में जाते हैं, वहां पे आपकी सुनवाई नहीं होती, एक सौ छप्पन तीन आपकी एडमिट नहीं होती। तो ऐसे सिनेरियो के अंदर यदि कोई आपके काउंटर केस के बारे में बताएगा तो क्या इतना आसान है कि दो मिनट के अंदर अंदर आपको बता दे? और अगर नहीं बताएगा तो फिर आप गलत रिएक्शन या गलत बोलना शुरू कर देते हैं। तो अगर आप इस तरह से चलेंगे तो मैं तो क्या, इस दुनिया में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं जो आपको समाधान दे दे। अगर आपको समाधान चाहिए तो सबसे पहले पेशेंस रखना पड़ेगा, बात को समझना पड़ेगा, पूरे तरीके से आपके ऊपर है, क्योंकि केस आपका है। आप समझोगे, पॉजिटिवली समझोगे आपकी बात है, नेगेटिवली समझोगे आपकी बात है। सामने वाला बंदा क्या करेगा, वो हाथ जोड़ लेगा, ठीक है भैया जैसे आपकी सोच आप वैसे सोच, हम क्या कर सकते हैं इसमें। तो इसलिए आपको खुद से सोचना है कि आप कितना पॉजिटिव और कितना नेगेटिव है। अब कई बार होता क्या है, लोग दिन के समय में जब मैं कोर्ट के अंदर हियरिंग में खड़ा हूँ, कॉल मिला देंगे और कॉल नहीं उठाओ तो फिर उल्टा सीधा बोलना पड़ेंगे, नुकसान होते हैं पब्लिक फिगर होने के। आप अपनी लाइफ जी नहीं सकते। आप क्या पता किसका आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं, कितना इंपॉर्टेंट आर्ग्यूमेंट है, किसी के क्रॉस क्वेश्चन कर रहे हैं, कहाँ बैठे हैं, मीटिंग में बैठे हैं, हाई कोर्ट में खड़े हैं, लोअर कोर्ट में खड़े हैं, किसी को कोई मतलब नहीं। सामने वाला बंदा एक फोन करेगा, आपको ने फोन नहीं उठाया तो वो लिख देगा कि आप ऐसे तो आप वैसे। अब देखिए दोस्तों, ये जो ऑनलाइन का माध्यम है आजकल इतना बड़ा बन चुका है कि आप लोग को बहुत हेल्प इससे मिलती है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन साथ ही साथ आपको ये भी समझना चाहिए कि जो व्यक्ति ऑनलाइन आपको गाइड कर रहा है उस पर कितना प्रेशर होगा, क्योंकि आपके लिए मैं एक हूं लेकिन मेरे लिए आपकी संख्या दो लाख में है। तो आप सोचिए अगर हर एक आदमी मुझे कह दे कि सर बस एक मिनट मुझसे बात कर लो, तो क्या संभव है कि मैं बात कर सकता हूँ? लेकिन इस बात को समझने वाला कोई नहीं है, इस परेशानी से किसी को कोई मतलब नहीं है। सामने वाला केवल अपने पॉइंट ऑफ व्यू से सोचता है, अरे मैंने तो एक ही मिनट बोला था, इन पे एक मिनट का भी टाइम नहीं है। लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि जैसे आप एक मिनट कह रहे हो, ऐसे एक ही समय में कितने सारे लोग हजारों की संख्या में कह रहे हैं कि एक मिनट दो मिनट मेरे से बात कर लीजिए। और वो लोग अलग हैं जिनके केसेज कोर्ट में चल रहे हैं, जिनके लिए हमें सुबह से शाम तक कोर्ट में खड़े रहना पड़ता है। तो अगर इस तरह से करेंगे तो क्या संभव है कि हम अपने कोर्ट केसेस लड़ लें, या ये संभव है कि हम आपके लिए इस प्रकार की वीडियोज ले आएं?
क्योंकि वीडियोस डालने डालने में मैं आपको बताऊं, डेली के अगर तीन वीडियोज आप डाल रहे हैं तो कम से कम छः से सात घंटे आपको यूट्यूब पे इन्वेस्ट करने पड़ते हैं। कोई भी चीज़ इतनी आसान नहीं होती है। सबसे पहले आप कंटेंट ढूंढोगे, कंटेंट में कितना टाइम लगेगा, उसके बाद आप उस चीज़ पर आप वीडियो बनाओगे, फिर उसके बाद उसकी एडिटिंग होगी, फिर उसके बाद उसका थंबनेल बनेगा, उसके बाद वो यूट्यूब पर अपलोड होगा। तो ये सारी चीज़ें मेरे भाई बहुत सारा टाइम लेती हैं। तो किसी पर उंगली उठानी बड़ी आसान होती है, लेकिन अगर आप उसके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे तब आपको पता चलेगा कि एक्चुअल में सिचुएशन क्या है। हम जब तक एक दूसरे को समझेंगे नहीं, एक दूसरे की परेशानी को नहीं समझेंगे, हम किसी भी चीज़ से बाहर नहीं आ सकते। देखिए, ऑनलाइन और ऑफलाइन में ये फ़र्क होता है। ऑफलाइन में क्या होता है कि हम लोग एक लिमिटेड लोगों के संपर्क में होते हैं, तो हम सबको टाइम दे पाते हैं, बात कर पाते हैं, फ्री होते हैं। लेकिन जब आप ऑनलाइन किसी माध्यम से जुड़ जाते हैं तो वहाँ पे पूरा देश, इवन ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, जो बाहर दूसरे देशों में लोग बैठे हैं, बेचारे सफर्ड हैं, वो लोग भी आपको देख रहे हैं। तो इतनी बड़े, इतनी सारी कंट्रीज के नेटवर्क में से आपके लिए पॉसिबल नहीं है कि आप हर एक को एंटरटेन कर पाएँ हर रोज। यदि कोई मैसेज डालता है आज ही बात करनी है, मान लेते हैं आज ऑलरेडी इतना काम लगा हुआ है या इतने सारे लोग हैं, इतनी सारी मीटिंग्स है कि बात पॉसिबल नहीं है, उसको बोलो कि भाई आज नहीं हो पाएगा, तो बुरा मान के बैठ जाता है। तो अब क्या करें, आपके जैसे बहुत सारे हैं। जब तक हम अपने दुख देखते हैं हमें लगता है हमारा दुख सबसे बड़ा है, लेकिन जब हम सबके दुख देखते हैं ना तब हमें पता लगता है कि यार हम तो फिर भी काफ़ी अच्छी पोजीशन में। यही होता है, आपको कोई तकलीफ है, आपको लगता है मेरे को बहुत तकलीफ है, लेकिन जब आप हॉस्पिटल में जाते हो ऐसे ऐसे मरीज आपको दिखाई देते हैं कि आपको लगता है कि अरे यार भगवान ने हमें बहुत अच्छा रखा हुआ है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा समझिए, मेरी बातों को पॉजिटिवली लीजिए। आपको ये समझना चाहिए कि आप जैसे बहुत सारे लोग सफ़र हो रहे हैं, और ऐसा भी नहीं किया जा सकता कि एक को छोड़ के दूसरे को पकड़ लिया कि भाई ठीक है इससे आज बात कर लेते इसको छोड़ दो। हर एक आदमी का काम अर्जेंट है, किसी बेचारे की डेट लगी है, किसी का कुछ है, किसी का कुछ है। तो ये वीडियो जस्ट मैं आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए बनाना चाहता था कि आप समझें कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे काम कैसे हो सकता है। अगर आपको क्वालिटी चाहिए उसके लिए आपको समय देना पड़ता है, अगर आपको सॉल्यूशन चाहिए उसके लिए आपको पेशेंस रखना पड़ता है। तो ये पूरी तरीके से आपके ऊपर निर्भर है। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.